नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। महाराष्ट्र की सियासी सत्ता में शिवसेना के मामले पर चुनाव आयोग बड़ी कार्रवाई करेगा। तारीखें 12 या 13 दिसंबर हो सकते हैं जब यहां पर कार्रवाई को लेकर बातें सामने आ रही हैं। लाखों दस्तावेज, जी हां, लाखों दस्तावेज सौंपे गए हैं चुनाव आयोग के समक्ष शिंदे और उद्धव गुट के द्वारा। जब जस्टिस चंद्रचूड़ ने बातें साफ कर दी थी कि अब इस मामले की कार्रवाई शिवसेना की कार्रवाई चुनाव आयोग करेगा, तो हर किसी की नजरें चुनाव आयोग पर टिक गईं और चुनाव आयोग के तमाम अधिकारियों की तरफ से बयान दिया गया कि पहले बात तो हम बहुमत देखेंगे, दूसरी बात हम ये भी देखेंगे कि किसकी दस्तावेजों में सत्यता है। इसी के लिए एक महीने तक का यानी चार हफ्तों तक का समय शिंदे और उद्धव गुट को दिया गया कि दोनों ही गुट अपने अपने दस्तावेज सौंपें और अपना अपना दावा पार्टी पर करते नजर आएं। लेकिन इस बीच उपचुनाव पड़ गया और उपचुनाव के चलते शिवसेना का चुनाव चिन्ह फ्रीज कर दिया गया, क्योंकि शिंदे और उद्धव दोनों ही गुट को लग रहा था कि शिवसेना पार्टी उनकी। लेकिन अगर देखा जाए सही मायने में तो उद्धव को बाला साहब ठाकरे ने विरासती तौर पर ये पार्टी दी थी, तो असली उत्तराधिकारी वही हुए। लेकिन शिंदे के पास अब सारे विधायक हैं, ज़्यादातर विधायक उन्हीं के पास है, सांसद नगर सेवक भी उनके पास हैं, तो वो भी एक तरीके से मालिक हैं। तो यहाँ पर ये सारी बातें अब अटकलों के बाजारों में गर्म, काफ़ी सियासी मामला है कि आखिर शिवसेना का असली मालिक कौन। चुनाव आयोग अगर फैसला करेगा तो किन मुद्दों को ध्यान में रखकर करेगा, क्योंकि चुनाव आयोग को आज नहीं तो कल फैसला करना ही होगा। अगर चुनाव आयोग का फैसला गलत होता है तो शिंदे या उद्धव गुट की नाराजगी उनको झेलने को पड़ सकती है। हम मौजूद हैं न्यूज़ रूम में और इसी मामले पर जानकारी लेना चाहेंगे कि अगर चुनाव आयोग पहली सुनवाई करेगा तो किन बातों को ध्यान में रखकर करेगा और शिवसेना का चुनाव आधिकारिक तौर पर किस पार्टी को, किस गुट को देता नजर आएगा। हमारे साथ सबसे पहले हमारे खास सहयोगी आसिफ सर मौजूद हैं, उनसे सीधा जानकारी लेना चाहेंगे। तो आसिफ, यहाँ पर जिस तरीके से शिवसेना मामले पर कार्रवाई लगातार जारी है, जून के महीने से चलता आया मामला अब दिसंबर की 12 या 13 तारीख को बताया जा रहा है, बहुत जल्द कार्रवाई होगी। पहली सुनवाई है चुनाव आयोग की। कोर्ट अभी तक शिंदे गुट अयोग्यता और यहाँ पर तमाम विलय को लेकर कार्रवाई कर रहा था, लेकिन शिवसेना मामले पर पहली सुनवाई है। उत्तराधिकारी असली उद्धव अपने आप को बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं अपने पिता के ही पार्टी का चुनाव चिन्ह का नाम का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा, तो मेरे से बेबस बेटा कौन होगा। लेकिन शिंदे गुट यहाँ पर बिल्कुल भी शांत नहीं हो रहा है, वो लगातार यही कह रहा है कि हमें शिवसेना का चुनाव चिन्ह चाहिए। आपकी नज़र में कौन असली मालिक?
आ, शुक्रिया दीपक। देखिए, जिस तरीके से ये मामला पिछले छः महीनों से चल रहा है और हमारा हमारा पर लगातार इसको कवर भी कर रहे हैं। इस बीच में दीपक हमने दो बातें नोट की। नंबर वन कि कभी-कभी कोर्ट से जो है शिंदे गुट को भी झटका मिला और कभी-कभी उद्धव गुट को भी झटका मिला। इसका मतलब ये कि कंपटीशन जैसे शुरू में दिलचस्प था वैसे अभी भी है। अब लिहाजा अब जिस तरीके से कोर्ट ने चुनाव आयोग को फटकार लगाई थी, बीच में आपने खबरें आई थी, देखा होगा आपने, जिस तरीके से election commission को फटकार लगाया था, वहाँ से जो कॉन्फिडेंस लेवल है, जो जोश जुनून है, वो उद्धव ठाकरे का कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया था। अब जो आप कह रहे हैं कि अब क्या फैसला होगा, देखिए जिस तरीके से सरकार है और जिस तरीके से चीज़ों को जो है ज़बरदस्ती इधर उधर किया गया है, उस लिहाज से मुझे लगता है कि शिंदे गुट की जीत हो सकती है। लेकिन जिस तरीके से कोर्ट ने एक फैसला दिया, उसके बाद उन्होंने सुनाया भी, टिप्पणी की, उस तरह से जिस तरह से मजबूती मिली, अब उसके बाद जो दस्तावेज पेश करेंगे, जिस तरह से कपिल सिब्बल भी बीच बीच में बार बार कहते रहे, तो मुझे लगता है कि शायद जो है कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे के में आ सकता है, लेकिन चांसेस बहुत कम है, शिंदे के ज़्यादा ही है।
लेकिन एक ये बात भी रहेगी कि जो बहुमत का आंकड़ा है वो देखा जाता है, लेकिन अगर बहुमत देखें या असली विरासत देखें, राजा का बेटा राजा बना, ये सबने देखा था, उद्धव ठाकरे बने थे, लेकिन अब क्या राजा का बेटा मतलब राजा वही बनेगा जो असली हकदार है?
बिल्कुल, देखिए ये परंपरा पहले रही है, लेकिन अब जैसे जैसे वक्त हालात बदलते हैं चीज़ें बदल जाती हैं। देखिए दीपक, अगर आप ध्यान दें दस साल पहले की राजनीति अलग थी, अब आज की राजनीति अलग है, तो दोनों में आसमान ज़मीन का फ़र्क है और आज के हिसाब से पार्टियां अपनी रणनीति भी बदलती हैं, तो शायद मुश्किल है कि राजा के विरासत जो वो संभाल पाए, तो देखना होगा कि क्या कहता है आगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। शिवसेना का चुनाव चिन्ह इतना इंपॉर्टेंट क्यों वो आपको बता देते हैं। बीएमसी में करीब 20 सालों से ज़्यादा तक शिवसेना पार्टी ने राज किया, अभी भी उनका राज है और सवाल यह है कि क्या आगे भी राज रहेगा या नहीं। इसी मामले पर आगे की जानकारी लेते हैं हमारे तमाम सहयोगियों से, लेकिन एक और जानकारी दे दें, शिंदे सरकार गिरने को लेकर लगातार बातें हो रही है। तेरह जनवरी को कोर्ट जो पांच जज रहेंगे उस मामले पर कार्रवाई यानी कि सुनवाई करेंगे। यहाँ पर हमारे साथ कशिश मौजूद है, इनसे सीधा जानने की कोशिश करते हैं कि शिवसेना चुनाव चिन्ह इतना इंपॉर्टेंट क्यों है और दोनों ही गुट में से अगर कोई अपने कदम पीछे करता है तो किसको फायदा ज्यादा मिलेगा, या फिर अगर चुनाव आयोग का फैसला शिंदे या उद्धव गुट की तरफ जाता है तो फायदा किसे ज्यादा मिलेगा?
देखिए यहाँ पर चुनाव चिन्ह जो है वो दोनों ही गुटों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
जी
एकनाथ शिंदे के लिए वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एकनाथ शिंदे ने बगावत की और वो खुद को यहाँ पर ये दिखा रहे हैं कि हम बाला साहेब ठाकरे जी की राह पर चल रहे हैं और इसलिए वो चाहते हैं कि वो चुनाव चिन्ह उनका हो। बात रही यहाँ पर उद्धव ठाकरे की, तो उद्धव ठाकरे का तो साफ तौर पर कहना है कि विरासत है तो विरासत के तौर पर वो हमारा होना चाहिए। लेकिन अभी देखिए इंतजार लगातार फैसले का किया जा रहा है क्योंकि फैसले की जो तारीख है वो लगातार आगे बढ़ती जा रही है। इसको देखते हुए यहाँ पर जनता भी कहीं ना कहीं सफर कर रही है, यहाँ पर दोनों गुट भी सफर कर रहे हैं। अब आप देखिए बारह तारीख यहाँ पर बोली गई है, अब देखना ये है कि तब तक क्या होता है। लेकिन अगर अभी की सिचुएशन देखी जाए तो अगर संविधान के हिसाब से देखा जाए तो जो बहुमत है, बहुमत अभी यहाँ पर एकनाथ शिंदे के पास है तो एकनाथ शिंदे को ही चुनाव चिन्ह मिलना चाहिए। लेकिन विरासत की बात हो तो यहाँ पर उद्धव ठाकरे को मिलना चाहिए। लेकिन उद्धव ठाकरे यहाँ पर कहीं ना कहीं पूरे श्योर बैठे कि उन्हीं का चुनाव चिन्ह होगा क्योंकि बाला साहेब ठाकरे जी की वजह से उनका चुनाव चिन्ह यहाँ पर दिया जाएगा। दूसरी बात ये आ जाती है कि हम इतने सारे रिपोर्ट्स करते हैं, लाइव सेशन करते हैं, उसमें अगर हम कमेंट बॉक्स देखें तो लोग सिर्फ और सिर्फ उद्धव ठाकरे को कहते हैं, एकनाथ शिंदे को जनता ने नहीं चुना है, जनता ने उद्धव ठाकरे को चुना था।
जी ये जी ये हकीकत है कि जनता ने उद्धव ठाकरे को चुना था। एक सवाल रहेगा कि अगर जो चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, जैसे बीएमसी हो गए, 2024 में लोकसभा और विधानसभा चुनाव होंगे, चुनाव चिन्ह अगर उद्धव के पास नहीं जाता है तो क्या बीएमसी में दोबारा उद्धव आ पाएंगे?
देखिए अभी पॉसिबिलिटी 50-50 की है। वो क्यों है? क्योंकि उद्धव ठाकरे के पास अभी भी वो एमएलए, वो विधायक है जिन्होंने बीएमसी चुनावों में जीत हासिल की थी, तो इसलिए उद्धव ठाकरे एक तरीके से श्योर बैठे कि हम वापसी करेंगे।
जी
देखिए, उपचुनाव हुआ था तो उपचुनाव में एक आइडिया मिल जाता उद्धव ठाकरे को, लेकिन क्या हुआ कि ऋतुजा लटके के सामने कोई उतरा नहीं और वहाँ पे उन्होंने जीत हासिल कर ली। तो कहीं ना कहीं एक टेंशन वाली और एक झटके वाली बात उद्धव ठाकरे के लिए ज़रूर रही थी। लेकिन मैं अगर अभी तक मैंने जो रिपोर्ट्स देखे उनके अनुसार अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर एमएलए वही लोग हैं अभी भी उद्धव ठाकरे के पास, तो बीएमसी चुनावों में फ़ायदा हो सकता है, भले ही उन्हें चुनाव चिन्ह नहीं मिलता। तो उद्धव ठाकरे एक बार फिर से कोशिश करेंगे मजबूती के साथ और हो सकता है कि सत्ता में वही वापसी करें।
एक और वजह हो सकती है कि जो कैबिनेट विस्तार होगा दूसरा, उसमें कई विधायक नाराज होकर उद्धव के पास दोबारा आ सकते हैं, इसलिए हर कोई चाह रहा है कि वापस से पहले दूसरा कैबिनेट विस्तार कर ले, फिर शिवसेना के चुनाव चिन्ह पर कोई फैसला करे। हमारे साथ हमारे खास योगी प्रांशी मौजूद है, उनसे सीधा सवाल रहेगा कि क्या बागी विधायकों की कोई पॉसिबिलिटी नजर आ रही है उद्धव खेमे में वापस आने की, यानी कि मातोश्री में वापस आने की? क्योंकि शिवसेना का अगर चुनाव चिन्ह देखा जाए तो उद्धव की इससे भावनाएं जुड़ी हैं। मतलब कोई पार्टी होती है, अगर पार्टी खो दी तो कोई दिक्कत नहीं, नई पार्टी खड़ी कर लेंगे, ये हर कोई कहता है। लेकिन पिता की विरासत, 50 साल वहां पर विरासत, उसके बाद इन्होंने 2-3 साल जितने भी राज किया, वो एक भावनात्मक जुड़ी बातें होती हैं। अगर उद्धव की नज़रों से शिवसेना चुनाव चिन्ह शिंदे के पास चला जाता है तो उद्धव का कदम क्या हो सकता है?
देखिए, ज़ाहिर सी बात है उद्धव को ये पार्टी ना विरासत में मिली है और जिस तरीके से यहाँ पर एकनाथ शिंदे ने उनतालीस विधायकों के साथ बगावत की और उसके बाद आप यही कह रहे हैं कि ये पार्टी हमारी है, इस पार्टी में हिंदुत्व नजर आ रहा है और बाला साहेब ठाकरे जी की रणनीतियों पर हम चल रहे हैं। आ, उस चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो लोगों ने यहाँ पर इस पार्टी को कई बार इस नज़रिए से भी देखा है कि जिस पार्टी में हिंदुत्व नजर आएगा वो असली शिवसेना मानी जाएगी। क्योंकि आपको याद दिला दूँ, राज ठाकरे जब इस पार्टी में थे तो राज ठाकरे में लोगों को बाला साहेब ठाकरे की छवि नजर आती थी, हिंदुत्व नजर आता था। लेकिन लाउड स्पीकर विवाद जब उठा था उस वक्त लोगों ने यही कहा था, नवनीत राणा ने जब सवाल खड़े किए थे उस वक्त लोगों का यही कहना रहा कि हिंदुत्व इस पार्टी में दिखता ही नहीं, तो ठाकरे की सरकार उस वक्त भी गिरती हुई नजर आ सकती थी जनता की वजह से। लेकिन आज के समय में देखा जाए तो अब फिलहाल तो यहाँ पर एनसीपी की तरफ से, कांग्रेस की तरफ से और साथ ही साथ उद्धव गुट की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि सदस्यता अगर रद्द हो जाती है सोलह विधायकों की तो सरकार अपने आप ही गिर जाएगी और दूसरे मंत्रिमंडल का गठन बार बार टाला जा रहा है। तो ऐसे में देखा जाए एकनाथ शिंदे को इन तमाम चीजों पर ध्यान देने की बेहद जरूरत पड़ेगी। और दूसरी ही तरफ उद्धव ठाकरे के बारे में जैसा कि आपने बात की, फिलहाल तो फ्री सिंबल्स दे दिए गए हैं, लेकिन उद्धव लगातार यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं। तो मुझे लगता है दीपक कि लगातार फिलहाल उद्धव ठाकरे अपनी पार्टी को अपनी तरफ रखने की पूरी कोशिश करेंगे, वो इसे किसी भी हालत में अपने हाथों से जाने नहीं देंगे। तो फिलहाल उनके फैसले यही होंगे कि उनकी पार्टी उन्हीं के हाथों में रहे।
चुनाव आयोग जो कार्रवाई कर रहा है उसमें कौन से दस्तावेज ऐसे इंपॉर्टेंट रहेंगे जिनको वो गौर करेगा, क्योंकि दस्तावेज ही मांगने में उन्होंने एक महीने से ज़्यादा वक्त लगा दिया। दोनों गुटों ने लाखों दस्तावेज जमा करे हैं अपने अपने दलों को लेकर कि हमारे दल में इतने नेता हैं, इनको इतने वोट मिले हुए हैं, ये सारी बातें उसमें समक्ष रूप से लिखी गई है। तो पहली जो सुनवाई है बारह तेरह दिसंबर को बताई जा रही है, इन दोनों डेट में किसी में भी हो सकती है। तो आपको क्या लग रहा है कि वहाँ पर चुनाव आयोग सबसे पहली बातें जो गौर क्या करेगा?
देखिए, फिलहाल तो देखा जाए तारीखों पर अगर गौर किया जाए तो दिसंबर का महीना भी बताया जा रहा है और दूसरी तरफ जनवरी का तेरह जनवरी की तारीख भी बताई जा रही है कि तेरह जनवरी को भी सुनवाई हो सकती है। लेकिन अब दस्तावेज की अगर बात की जाए और गौर किया जाए दोनों ही गुटों पर तो सबसे मायने रखते हैं यहाँ पर विधायक, क्योंकि देखा जाए विपक्ष की तरफ से यही दावा किया जा रहा है कि विधायकों की अगर सदस्यता रद्द हो जाती है सरकार अपने आप ही गिर जाएगी। तो एकनाथ शिंदे को यहाँ पर सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है अपने गुट पर। और दूसरी ही तरफ देखा जाए तो उद्धव गुट हर तरीके से कमजोर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। चाहे यहाँ पर उद्धव ठाकरे की जब सरकार रही हो तो वहां पर उनका काम बोलता हुआ नजर आना चाहिए था, लेकिन एक तरीके से देखा गया कि राज्य में उद्धव ठाकरे है भी या फिर नहीं, ये जनता को पता ही नहीं चलता था। नवनीत राणा का यही कहना था कि वर्क फ्रॉम होम था सीएम उद्धव का। और दूसरी ही तरफ देखा जाए तो एकनाथ शिंदे जमीनी स्तर पर जुड़कर काम कर रहे हैं। तो फिलहाल देखा जाए सुप्रीम कोर्ट को हर एक चीज पर ध्यान देना होगा। चुनाव आयोग की आपने अगर बात की है तो यहाँ पर सांसद से लेकर विधायक, विधायक से लेकर कार्यकर्ता, पदाधिकारी सभी मायने रखते हैं। यहाँ पर बहुमत देखना बहुत जरूरी होगा, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर काम भी देखना जरूरी होगा, क्योंकि यहाँ पर देखना यही होगा कि महाराष्ट्र की जो जनता है वो किसे ज्यादा पसंद कर रही है।
आपकी नज़र में शिवसेना का असली मालिक कौन?
जाहिर सी बात है, विरासत में जिसको ये पार्टी मिली है उनको असली मालिक बताया जाएगा, लेकिन एकनाथ शिंदे को यहाँ पर अपनी एक अलग पार्टी का गठन करने की बेहद जरूरत है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। लेकिन हकीकत यह है कि इस समय महाराष्ट्र की सत्ता में शिंदे सरकार गिरने को लेकर, शिवसेना के मालिक को लेकर और साथ ही साथ उद्धव की वापसी को लेकर ये सारे सवालात खड़े हैं। 12-13 दिसंबर तारीख में से किसी एक दिन चुनाव आयोग बड़ा फैसला करेगा और 17 दिसंबर को महाविकास अघाड़ी सरकार जन आक्रोश रैली निकालेगी। अब देखना दिलचस्प रहेगा उस रैली के दौरान कौन कौन से मुद्दे उठाती है और क्या शिंदे की सरकार को थोड़ा सा भी हिला पाएगी या नहीं। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।